Audio Jungle.
Good morning. Lockdown three लागू करने के साथ ही साथ केंद्र सरकार द्वारा देश के सभी 733 जिलों को स्टेट वाइज रेड, ऑरेंज और ग्रीन जोन में बांट दिया गया है और जोन के आधार पर ही विभिन्न सुविधाएँ भी दी जा रही हैं, जिसके संबंध में मैंने पिछले वीडियो में चर्चा की है। अब आप ये जानना चाहते होंगे कि आपके राज्य में कौन सा जिला किस जोन के अंतर्गत रखा गया है, तो मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश को ज़िले जोन वाइज विभाजन का एक वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं उत्तर प्रदेश के संबंध में। आज के इस वीडियो में मैं बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश के रेड, ग्रीन और ऑरेंज जोन के ज़िलों की चर्चा करूंगा। ध्यान रहे कि ये जो विभाजन है ये 4 मई से प्रभावी होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे बिहार के बारे में, लेकिन इसके पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह के जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हों, जो भी जानकारियां हों, वो आपको तुरंत मिल जाएं। तो ये जो विभाजन है जोन वाइज, ये ध्यान रखें कि 4 मई से प्रभावी होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं पहले बिहार के बारे में। बिहार की बात करें तो बिहार में रेड जोन में 5 ज़िले आते हैं। रेड जोन में 5 ज़िले हैं बिहार में, और वो हैं मुंगेर, पटना, रोहतास, बक्सर और गया। ये 5 ज़िले जो हैं वो रेड जोन में हैं, मुंगेर, पटना, रोहतास, बक्सर और गया। इसके बाद बात कर लेते हैं ऑरेंज जोन की। तो ऑरेंज जोन में बिहार में जो है कुल 20 ज़िले आते हैं। ऑरेंज जोन में 20 ज़िले आते हैं, नालंदा, कैमूर, सिवान, गोपालगंज, भोजपुर। ये आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें, चाहे तो इसको ध्यान से सुनते जाएं। बेगूसराय, औरंगाबाद, मधुबनी, पूर्वी चंपारण, ये सभी ऑरेंज जोन में हैं। इसके बाद भागलपुर, अरवल, सारण, नवादा, लखीसराय, ये ऑरेंज जोन में हैं। इसके बाद आइए जो है आगे बांका, वैशाली, दरभंगा, जहानाबाद, मधेपुरा, ये भी ORANGE जोन में ही हैं। और इसके बाद पूर्णिया, ये भी ORANGE जोन में है। अब बात कर लेते हैं ग्रीन जोन की। तो बिहार में ग्रीन जोन में तेरह ज़िले हैं। ग्रीन जोन में तेरह ज़िले हैं। शेखपुरा, अररिया, जमुई, कटिहार, खगड़िया, ये सभी ग्रीन जोन में आते हैं। शेखपुरा, अररिया, जमुई, कटिहार और खगड़िया। इसके बाद किशनगंज, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, सहरसा, समस्तीपुर, ये सभी ग्रीन जोन में आते हैं। कुल तेरह ज़िले हैं। किशनगंज, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, सहरसा और समस्तीपुर। इसके बाद है शिवहर, सीतामढ़ी और सुपौल। ये इस तरह से हो गए बिहार के पाँच रेड जोन, बीस ORANGE जोन और तेरह ग्रीन जोन की। अब बात कर लेते हैं कि झारखंड में जो है वो कितने ज़िले ग्रीन में हैं, कितने रेड में हैं और कितने ORANGE जोन में हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं झारखंड की। झारखंड में रेड जोन में केवल एक ज़िला है और वो है रांची। रांची जो है वो रेड जोन में आता है। इसके बाद नौ ज़िले जो हैं वो ORANGE में हैं और फोर्टीन ज़िले, चौदह ज़िले ऐसे हैं जो कि ग्रीन जोन में हैं। ये बात कर रहा हूँ झारखंड की। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इसे लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स को ग्रुप में सभी को शेयर कर दें ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल जाए। तो झारखंड में ORANGE रेड जोन में रांची हो गया। अब आइए ORANGE जोन की बात कर लेते हैं। तो ORANGE जोन में बोकारो, गढ़वा, धनबाद, देवगढ़, हजारीबाग, बोकारो, गढ़वा, धनबाद, देवघर, हजारीबाग, ये ORANGE जोन में है। इसके बाद सिमडेगा, गिरिडीह, कोडरमा, जामताड़ा, चतरा, दुमका, जामात्रा तक जो है ORANGE जोन में है। तो इस तरह से झारखंड में नौ ज़िले जो हैं वो ORANGE जोन में हैं और इसके बाद चौदह ज़िले जो हैं वो GREEN जोन में हैं। तो आइए बात कर लेते हैं कि अब GREEN जोन में कौन कौन से ज़िले आते हैं झारखंड में। तो चातरा, दुमका, पूर्वी सिंहभूमि, गोड्डा, गुमला और लातेहार, लोहरदगा, पाकुड़, पलामू, शहबाजगंज और सरायकेला, खरसावां, वेस्ट सिंहभूमि, खूंटी और रामगढ़, ये ज़िले जो हैं कुल इनकी संख्या है चौदह, ये सभी GREEN जोन में आते हैं। तो झारखंड में GREEN जोन वाले ज़िलों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। अब आइए बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की, कि मध्य प्रदेश में कितने ज़िले रेड, कितने ORANGE और कितने GREEN जोन में आते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की। लेकिन मध्य प्रदेश की बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यूपी के रेड, ORANGE और ग्रीन ज़िलों की जो लिस्ट है उसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो आप वहां से जो है यूपी के ज़िले जो हैं वो देख सकते हैं कि कौन-कौन से ज़िले रेड, ग्रीन और ORANGE में आते हैं। अब आइए एमपी की बात करें तो मध्य प्रदेश में रेड जोन की बात करें तो नौ ज़िले जो है वो रेड जोन में हैं, उन्नीस ज़िले हैं ऐसे जो कि ORANGE में हैं और चौबीस ज़िले ऐसे हैं जो कि ग्रीन में हैं। मध्य प्रदेश में नौ ज़िले रेड जोन में, उन्नीस ORANGE में और चौबीस जो हैं वो GREEN जोन में हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से ज़िले रेड जोन में आते हैं। तो मध्य प्रदेश में इंदौर, भोपाल, उज्जैन, जबलपुर, धार, बड़वानी ये रेड जोन में है। इसके बाद ईस्ट निमार, देवास और ग्वालियर, ये नौ ज़िले जो हैं ये रेड जोन में आते हैं। अब आइए बात कर लेते हैं ORANGE जोन की। उन्नीस ज़िले हैं।
खरगोन, रायसेन, होशंगाबाद, रतलाम, आगर मालवा, मंदसौर। एक बार फिर से सुन लीजिए, खरगोन, रायसेन, होशंगाबाद, रतलाम, आगर मालवा, मंदसौर, ये सभी ORANGE जोन में हैं। सागर, सहजपुर, छिंदवाड़ा, अलीराजपुर, टीकमगढ़, शहडोल, ये भी ORANGE जोन में है। सागर, शाजापुर, छिंदवाड़ा, अलीराजपुर, टीकमगढ़, शहडोल। इसके बाद श्योपुर, डिंडौरी, बुरहानपुर, हरदा, बीटल, विदिशा, ये भी ORANGE जोन में है। इसके बाद मुरैना भी ORANGE जोन में आता है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं कि GREEN जोन में कौन-कौन से ज़िले आते हैं। GREEN जोन में 24 ज़िले आते हैं। रीवा, अशोकनगर, राजगढ़, शिवपुरी। रीवा, अशोकनगर, राजगढ़, शिवपुरी। इसके बाद अनूपपुर, बालाघाट, बिहाइंड, छतरपुर, दमोह, दतिया। अनूपपुर, बालाघाट, बिहाइंड, छतरपुर, दमोह, दतिया। इसके बाद गुना, झाबुआ, कटनी, मंडला, नरसिंहपुर, नीमच। फिर सुन लें, गुना, झाबुआ, कटनी, मंडला, नरसिंहपुर, नीमच। इसके बाद पन्ना, सतना, सीहोर, सियोनी, सीधी, उमरिया। पन्ना, सतना, सीहोर, सियोनी, सीधी, उमरिया, ये GREEN जोन में है। और सिंगरौली और निवारी, ये सभी GREEN जोन में हैं। तो इस तरह से मैंने आपको इस वीडियो में बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश के red green zone, orange zone के ज़िलों की चर्चा की है। जहाँ तक सवाल यूपी का है तो यूपी का मैंने जो है अलग से एक वीडियो अपलोड किया हुआ है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से यूपी के बारे में जानकारी कर सकते हैं। और आपको किसी और स्टेट की जानकारी चाहिए तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, तो मैं उसका भी वीडियो अपलोड कर दूंगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करके अपने फ्रेंड्स को, ग्रुप्स को, सभी को शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thank you.